नमस्कार मैं सुनिल चोरसिया और आप देख रहे हैं अखिल भारत न्यूज आज मेरे साथ मोहिश शर्मा है जो कि एक युवा किसान नेता है और इस किसान आंदोलन में उन्हों ने काफी बढ़ चड़कर हिस्सा लिया है यह बहुत ही वायरल हुए आप सभी ने देखा हुआ है तो आए आज हम मोहिश शर्मा से आज कट्टू कट सवाल करेंगे जो देशी भासा में बोलते ना कि कट्टू कट तो आज हम इनसे कट्टू का सवाल करेंगे पहला प्रश्म हर्याना में कॉंट्रेक्ट खेती से किसान हो रहे माला माल इस पैक ने कराया साथ सो करोड रुपे का अनुवाल ठीक है ना सब्सक्राइब का कॉंट्रेक्ट फार्मिंग के अगर आप बात करते हैं तो आप अगर देश के प्रधानमंत्री जी को सुनते हैं तो देश के प् फसल को बेगता है मद्यपरदेश के अंदर ठीक है ना जनाड़ किसान की प्रधानमंत्री महदे बात करते हैं तो प्रधानमंत्री महदे आप भी उस बात की और ध्यान के अंद्रित करिए और बताइए कि उस किसान को अब तक अपनी फसल का पूर्ण दाम क्यों नहीं मिला दूसरी बात जब वो F-IR लिखवाने के लिए जाता है तो जब महराश्च में लिखवाता है तो महराश्च गौर्मेंट चैती है भी ब爹 मद्ध परदेश का मस्वा है आप मद्ध पर्देश जाएए और जब मद्ध परदेश पहुंचता है तो मद्यपरदेश की सरकार कहती है कि ये महाराष्ट का मसला है आप महाराष्ट में लिखाईए तो आप एक बात बताईए सरकार और सरकार की राजनेती और कृशी कानून के बिच पिसरा देश का गरीब किसान आपके किसे मदद मांगने जाएगा इससे निजात पाने के लिए किसी कानून आया है साइट इससे चुटकारा मिल जाएगा किसानों को नए कानून से एक बात अगर आप इन बिलों को आपने पढ़ा होगा तो आप भी बखो भी तौर पर जानते होंगे इस बिल के अंदर की मंदियों का जिक्र है बिलकुल मंदियों का जिक्र है अगर आपने मंदियों की बात कर लिए तो ये आपके लिए समझ लिए फसने वाला एक परशनता जिसमें आप फस गाए है आप तीनों कानूनों को उपर से नीचे तक रीड करिए और उसके बाद आप देखिए इसमें मंडियों का कोई जिक्र है ही नहीं जिस मंडियों की विवस्ता को बहतर करने की बाद देश की सरकार के द्वारा की जारी है अगर असल में आप इस काले कानून को पढ़ें तो इनके अंदर मंडियों का तो कोई जिक्र और प्रशन है ही नहीं दूसरी बात अगर आप इस काले कानून को देखते हैं ठीक है तो आप ये देखिए देश का किसान अपनी जगे पूंड रूप से ठीक है आपको लिखित में आसवाशन देने में क्या अपती आ रही है कि इस बिल के लागू हो जाने के बाद अगर कोई भी किसान देश का आत्मत्या करता है तो क्या उसकी जिम्मेदारी देश की सरकार लेती है या फिर देश के किसान को पूंड सहमती देते हैं क्या आपको लगता है कि इसको देश के किसान को मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए मेरी नज़र में मिलना चाहिए आपको लगता है सरकार तयार तो है सर इसके लिए लेकि सरकार तो तयार है लेकिन अगर आप पीनो करशी कानून की बात करते हैं और आप कहते हैं कॉंट्रेक्ट फार्मिंग तो आप क्या यह कहना चाहरे हैं कि 102 साल पहले अगर महत्मा गांधी जी ने कॉंट्रेक्ट फार्मिंग का समापन किया जिसे आप और हमशुद बाहशा में कहें तो ठेका पर था तो वह गलत किया ऐसा नहीं समय और प्रस्थिती हैं मुईत जी उस समय याद हो आपको जब उत्पादन कितना होता था गेहूं का एक बार यह भी कहा गया था पूर्प्रदानमत्री जी मानने पूर्प्रदानमत्री कहा था इंडिया गेट पर गहीं बहुत दे तो इसलिए लगाया गया था जब हमारे पास सड़ा अमेरिका का गेहूं आता था जिसे खाकर भारत के लोगों के तबेद खराब होती थी तमाम तरीके की मिमारियां होती थी यह उस समय की बात आप नगे कि उस समय खादान बहुत कम उत्पादन होता था बिलकुल अब परत्तमान में आते हैं बजट में जो किसानों के लिए बहुत सारे माला बजट में ऐसे से प्राबधान किये हैं इससे किसान के उन्नती होगी प्रगति होगी तो इस जो आप ब्रोज कर रहें बिलका अप योगता क्या रह जाती आ है तो यह जी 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 आप इसमें लिखा हुआ है कि जब बजट ने मेंस पी खतम होने से प्रिशने लिखाए जितनी बार वारता हुई है मेरे ख्याल से देश का किसान हर बार पहुंचा तो है लेकिन किसान ने सीधा ये बोला है कि पहले तीनों काले कानून वापस उसके बाद MSP पे गारंटी का कानून फिर उसके बाद तीसरी बात आती कि हम बात करेंगे जी तो खतम हो जाती ना जब तीनों कानून वापस हो जाएंगे MSP पे गारंटी का कानून बन जाएगा तो बात तो रही नहीं जाती सर फिर बात किसलिए करने जाते हैं आप देखिए आप एक बात मुझे बताईए देश के अंदर अगर एक क्रशी कानून अगर वापस हो तो एक बात मुझे बताईए आप अगर एक क्रशी कानून वापस हो जाएगा तो किया सूरज निकलना बंद हो जाएगा या की लोगों के लिए रास्ते खुल जाएंगे, किन लोगों के लिए रास्ते कुल जाएंगे, उद्योग पतियों के लिए , नाम में तो नहीड आपको समझाता हूँ ,, לק अब कर चानून olmगे अगर यह कानून वापास होते ईं ने कानून की आड में , seo को बैठेंगे उसके लिए भी प्रोटेस्ट दुबारा से शुरू होगा जैसा कि आपने पीछे देखा था शाइन बाग में किस तरह धरना चला था और उसी धरने के आधार पर मौजपूर में इस्डेली में किस तरह नरसंगार हुआ था देखिए मैं आपको निश्चे तोर करने के बाद देश की सरकार को अपने कानूनों को लेकर क्यों देश की जनता को समझाना पड़ता है और आप कह रहें न कि इन काले कानून पर विश्वास तो विश्वास तो उस व्यक्ति के और उसके व्यक्तित पकपर किया जाता है जो विश्वास के योग्ये हो लेकिन जो विश्वास के आयोग्य व्यक्ति है शायद आप भूल गए हों अरे सुनी तीन सो तीन सीटे आईए वो सब लोग जानते हैं कि किस प्रकार आईए उसको आप मत नकारिए चीक है आप एक बात सुनिए तीन सो तीन सीट की अगर बात करते हैं तो जिस देश ने इवियम बन बिल्कुल आप एक बात मुझे बताईए आप ने ये बात तो बड़े आराम से कह दी एक बात मुझे बताईए वो बेटा वो बच्चा जो पूरे साल पढ़ा नहीं किलास के अंदर और हर सब्जेक्ट में हंड्रेट में से हंड्रेट लिया है तो क्या दूसरे पढ़ने व अ कहीemie मिलए हैं और कहीं ना कहीं उसको सब्जेक्ट में बैगमी देदी जाती है तो आप यहीं है देश की सत्ता चलाने के लिए tomar a can always डी आप के लिए ना जो मैंडी as contrast करें मैं मैंस को मैं बिंस्शता हूं माना मैं आपसे आयू में छोटा हूँ अनुभब में छोटा हूँ तजुर्वे में छोटा हूँ डेर साल आप कहते हैं से होल्ड पे डाल दिया जाता है अगर आप कहरें कि कानून में फायता है मैं नहीं कहता है हम नहीं कहते हमारा चैनल बिल्कुल सरकार अगर कहती है तो सरकार डेर साल होल्ड पर क्यों डाल लेगे वह कि उसके उपरां बैठ के बात करेंगे बिल्कुल मतलब आपने 72 दिन के दौरान 170 से जादा किसान शहीद हो गए तब आप बात करने नहीं आए लेकिन डेर साल इसलिए होल्ड पर डाला जा रहा है ताकि डेर साल के अंदर आप अपना उत्तर परदेश निप्टा लें समझ रहें आप उधर अपना बंगाल निप्टा लें और इदर अपना दिल्ली चुनाव निप्टा लें आपको तो मौका मिल जाएक उनको हराने का उत्तर आज अगर नरेंद्र मोदी है तो कल कोई दूसरा नरेंद्र मोदी कुरसी पर तैनाथ होगा थीक है इससे किसानों की स्तिती में सुधार आने वाला नहीं है अगर आप सोचें कि आप व्यक्ति बदल देंगे तो व्यक्तित को नहीं बदल सकते। ये कुरसी के अंदर एक ऐसा अंग्रेज एक ऐसा वाइरस छोड़के गए हैं जो आने वाली पीडी दर पीडी के अंदर तैनात है जो भी कुरसी पर विश्राम कर लेता है आप ये समझ लीजिए जो कुरसी पर विराजमान हो गया उसको कोई किसान नजर नहीं आता उसको मैं बताओं आपको ये रिएल में बताओं जो लोग लूटा करते थे सुनना चाहेंगे उनके अपट्टी का अगर निश्यत तौरपन मुझे एक बार लगता है और हमारे और आपके मेरे दोनों के प्रधानमंत्री के पुरे देश के प्रधानमंत्री है और हम लोग देश के प्रधानमंत्री जी से बस यही निवेदन और आगरे करना चाते हैं कि सतर दिन से जादा देश के किसान को यहां तैनात होते हुए हो गए 170 से ज़्यादा शाहदते हो गई तो आप वारता करने में क्यों हिचके चार रहे हैं आप जब वहां अमेरिका तक परचार के लिए पहुंच सकते हैं चुनावी परचार के लिए तो यहां वारता में कैसी आपती है यहां आईए जब हम अमेरिका में जाते हैं वहर और जाते हैं तो हम भी यहीं बोलते हैं, हम भार जा कर देश में क्यों भी ने पार लिएम फ़ते हैं। हैं आप आप ने शर्मा आगे क्यों लगा रहे का आप लिखते हैं आप महित क्यों लिखते हैं आप महित भारती लिखें